ये हसते खिल खिलाते चहरे, ये मासूम मुस्कुराते चहरे, इसमें से किसी के हाथ नहीं है, तो किसी के पाओ नहीं, कोई ठीक से देख नहीं सकता, तो कोई बोल और सुन नहीं सकता है, लेकिन इनके होसले बुलंद है, ये तस्वीर गुजरात के सूरत के दिव्यांग भव यहां दव्यांग बच्चों को शिक्षा और ट्रेनिंग दी जाती है जिन बच्चों के कोई अंग काम नहीं करते या जन्म से ही दव्यांग होते हैं उनके लिए सूरत का ये दव्यांग भवन किसी जन्नत से कम नहीं है जहां आम इनसान के होसले पस्त हो जाते हैं वहां ये मासूम बच्चे उम्मीद की किरण है ये वो नहीं है जो मुसीबतों से घबरा कर होसले तोड़ देते हैं ये वो है गर ठान ले तो हवाओं का रुख मोर देते हैं अगर आप अपनी जिन्दगी से निराश हो चुके हैं और आपको लगता है कि जीवन की सारी समश्याएं आपकी ही हैं तो इसका मतलब है कि आप सूरत के दिव्यांग भावन में कभी नहीं गए अगर आप एक बार दिव्यांग भावन पहुंचेंगे तो आपको लगेगा कि जीवन में संघर्ष असल में बहुत जाता है आपके पास सब कुछ है आपके पास अपने हाथ हैं आप एक स्वस्त शरीर के मालिक हैं उसके बावजूद आप बहुत सारी समश्याओं से ग्रस्त रहते हैं परंतु यहां आकर आपको पता चलेगा कि किस प्रकार से जिन बच्चों के पास कुछ भी नहीं है जिन बच्च जो कि पूरी तरह से खिल नहीं पाएं हैं उन बच्चों को मुष्कुराने का एक मॉका दिया है दिव्यांग भवन में ये जो खिलखिलाती मुस्कान दिख रही है दिव्यांग बच्चों के आँखों में जो सपने हैं उसके पीछे जो शक्स हैं उनका नाम है कनुभाई टेलर कनुभाई टेलर का खुद का 75 फीसदी शरीर काम नहीं करता लेकिन आज इन बच्चों के लिए किसी मसीहा से कम नहीं है कनुभाई को भारत के चौथे सबसे बड़े नागरिक सम्मान पजमिश्री से नवाजा जा चुका है कनुभाई बच्चपन से ही दिव्यांग है लेकिन उन्होंने अपनी दिव्यांगता को कभी कमजोरी नहीं समझा बलकि उन्होंने उसे अपनी ताकत बना लिया बगवान ने मुझे जन्मत से दिव्यांग बनाया था मैंने दिव्यांगता बहुत नजिक से देखा और मेरे माबाप भी बहुत गरीब थे और मेरे गरीबी भी बहुत अनुभाव किया इसके बज़े मैं अम्मे सा दिव्यांगों के काम करने के लिए मेरी भावना रही थी कनुभाई दिव्यांग वेलफेर ट्रस्ट ऑफ इंडिया के संस्थापक हैं उन्होंने 1997 में चार बच्चों के साथ दिव्यांग स्कूल की शुरुआती थी आज 400 बच्चे इस स्कूल में पढ़ाई कर रहे हैं बच्चों को नेशुर्क शिक्षा मिलती है स्कूल की ओर से बच्चों के लिए बस की भी सुविदा दी जाती है ताकि दिव्यांग बच्चे बिना किसी परेशानी के स्कूल आजा सके दिव्यांग भवन में बच्चों का बहुत समवेधन शीद तरीके से ध्यान रखा जाता है उनके लिए खाने का इंतजाम दी स्कूल में ही होता है. तालीम सेंटर है, रियेव सेंटर है, यहां होस्पिटल प्रभु जन्रल होस्पिटल है, उसमें दीवियांगों को बीना मुल्ये ऑपरेशन होता है, यहां से अभी तक 38,000 बच्चे लाब ले चुके हैं, हम किसी के पास पैसा नहीं लेते हैं, बीना मुल्ये उसको पढ़ाते कॉलेज के बाद उनको जॉब इमिजेट मिल जाती है, आज कितने बच्चे मेरे अंडर सेक्रेटरी है, डॉक्टर है, वकील है, सिक्षक है, सभी पोली स्टेशन में है, बैंकों में है, चार साल हो गया कि दिव्यांग टीवी चैनल चलाता हूँ, उनके मार्द्यम से कलकत् से भी लोग पढ़ने के लिए आते हैं दिव्यांग, कोई भीहार्स के आते हैं, सवरार्स से आते हैं, क्योंकि मैं कहीं जा नहीं सकता हूँ, तो दिव्यांग टीवी चैनल के माध्यम से मुझे ये फाइदा हुआ है, और मैं समझता हूँ कि अपने देश का एक भविश्क आप बोलते हैं, तो मैं एक उनिशिटी भी बनाना चाहता हूँ, कि एक उनिशिटी मैं बना दूँ ये कनु भाई टेलर की ही देन है, कि सैखडों असहाए बच्चे अपने पैरों पर खड़े हो गए हैं वे बच्चे जिनके माबाप ने कभी उन्हें छोड़ दिया था, वे आज दूसरे दिव्यांगों के लिए मिसाल बन रहे हैं कनु भाई टेलर बताते हैं, कि दुनिया भर में दिव्यांगों को किन-किन परिशानियों से गुजरना पड़ता है दुनिया में दिव्यांगों को लिए ओल्डेज होम नहीं है मैं दुनिया के बात करता हूँ, बारत की नहीं कि मैं लंडन, अमेरिका, स्विजिलेंड, स्कॉटलेंड, आइलेंड, कुवेर्ट, फ्रांस, जापान, सभी जेगा पर मैं जा के आया हूँ मैंने देखा है कि दिव्यांगों के लिए कोई जेगा पर ओल्डेज होम नहीं और कोई रखते भी नहीं है और भारत में भी रेलवेटेशन, बस्टेंड, गार्डन, जायर, बगीचा, कहीं भी लावारी स्लास हो तो दिव्यांगी होती है मेरा मैने देखा है मैं भी बुढड़ा होने वाला हूँ तो मुझे दिल में हुआ कि मुझे कुछ दिल्स के लिए करना चाहिए इसके लिए नरब्दा नदी के किनारे परूज कुमान देव, अन्मान जी का मंदीर उनके सामने मैंने दस विगा जमीन दे लिया दिव्यांग भवन के बच्चे आज उन भुलंदियों को चू रहे हैं जिसके बारे में शायद वे कभी सोच भी नहीं सकते थे ये शरीर से असहाय जरूर हैं लेकिन मन से चट्टान तोड़ने का होसला रखते हैं कोई मुश्किल पड़ाव आ जाए तो ये फते करना बखू भी जानते हैं इन नन्ही आँखों में होसला भरा है इनके अभिभावक कनु भाई मौजूदा प्रधान मंत्री और गुजरात के ततकालीन मुख्य मंत्री नरेंद्र मोदी की काफी तारीफ करते हैं और बताते हैं कि किस तरह मोदी जी ने उनकी मदद की किस तरह मुझे तरह मुझे देखा वहाँ और बोले देखो कनु लाल मैं आगाया चलो मेरी गारी में बैठ जाओ स्कूल पर जाएंगे मैं बहुत खूस हो गया यह उनकी गारी मेरे वहाँ इस सब बच्चो को मिला तब मुझे पूछा बोलो आपको क्या कर मदद चाहिए मैंने का सर मुझे तापी नदी के किनारे मैं स्कूल बनाना चाहता हूँ तो आप मुझे जग्या दो तो मैं पैसा बात कामका नहीं दूगा आप कोई करना पड़ेगा कोई ग्रांड भी नहीं मिलेगी मैंने का कोई बात नहीं उस ते इमीजेट मुंसिपल कमिस्टर और मि अगर आप सूरत के इन बच्चों से मिलेंगे तो यखीन आपको जिन्देगी की कीमत समझाएगी ये बताते हैं कि मुश्किल कितनी भी बड़ी हो इंसान के होसलों के आगे कुछ भी नहीं कनु भाई की इस पहलने कई जिन्दगियां सवारी हैं और ये सिलसला जारी है अगर सूरत आकर आप इस दिव्यांग भाउन में नहीं आते हैं तो आपका सूरत आना निश्फल हो जाता है अगर जीवन में आप किसी तीर्थ पर नहीं गए तो कोई जरुरत नहीं है उस तीर्थ पर जाने की आप सिर्फ इस दिव्यांग भाउन में आकर इन खुबसूरत इन प्यारे प्यारे बच्चों से मिल लीजिए आप उस शक्षित से मिल लीजिए जिसने इस दिव्यांग भा झाल झाल झाल